हमारा चानल जरूर सब्सक्राइब करें ये वीडियो आप पूरा देखिए और अगर आपको पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर करें नमस्कार मैं तनवीश अंचाली का डॉक्टर मेधा महिंदले आप सभी से संबोधित कर रहे हूं मालिश ये ऐसी चीज़ है वो करने से हमारी कांती बहुत ही सुन्दर हो जाती है शरीर तेजपुंज हो जाता है और हमारा अयुश्य वर्धन मालिश रोज करने से होता है ये अयुश्य का तो वर्धन होता ही है लेकिन जो हमारे शरीर में दोश बढ़ते हैं कम होते हैं उनका संतुलन करने का काम भी ये मालिश करता है तो रोज आपका व्यायाम होने के बाद तनवी तिला पेन ओयल आपको ये ऑनलाइन या केमिस्ट के पास भी मिल सकता है तो ये त पूड़े बाड़ी को मसाज नहीं कर सकते तो अयुरुवेद ने ऐसा बताया है कि कम से कम तीन चीजों का मसाज जलूरी है आपके सर को मसाज करना आपके कानों को मसाज करना और आपके पाव को मसाज करना हाथ को मसाज तो आप मसाज करते समय हो ही जाता है ये तीनों अच्छा फाइदा आपकी तंदुरुस्ती के लिए आपको होता है यह मसाज करने से बूढ़ा दिखना नहीं होता हमेशा आदमी जवान ही लगता है उसी के साथ आपने जबी देखा होगा कि जबी भी हम कोई भी पेड़ पौधा है तो उसको पूरे पेड़ पौधे को पान में पत्ते आते हैं वो भी हरे भरे हो जाते हैं फूल खिलते हैं तो इसका मतलब अगर हम रोज हमारे शरीर को तेल लगाते हैं तो उससे पेड़ के जैसा ही तेल लगा के फिर स्नान करने से हमारे शरीर को पेड़ जैसे ही फाइदे होते हैं और फूल जैसा हमारा चेहरा ज पाव को मसाज करना ये बहुत ही जरूरी ऐसा कहा गया है ये मसाज करते समय रुदय से उपर ऐसा और बाकी पाव से नीचे ऐसा मसाज करना ऐसा भी एक प्रक्रिया मसाज का बताया गया है ये जो शरीर की मालिश है जैसे अपने को सुखद लगे वैसे भी करेंगे तो भी चल मालिश करेंगे तो नहीं चलेगा आपको सुझन है कोई कफ की जादा ही बड़ी बीमारी है तो आप मालिश नहीं कर सकते तो यह जो मालिश करना है आपको कोई तकलिफ अगर है कोई कफो मातपिकत की बीमारी है तो आपको आपके कोई डॉक्टर की सलाह से ही यह मालिश करना जरूई होता है, यह मसाज हमारे शरीर को 100 साल निरोगी रखने के लिए, हमारी कांती उजवल रखने के लिए, धातू पुष्टी अच्छी होने के लिए वर्ण कर ऐसा काम करता है, ज्यादा चलने से शरीर में ठकानाती है पाउ में दर्ध होने लगता है तो बहुत ज्यादा जबी हम ठके हुए होते है वो समय पे आप बहुत ज्यादा ठकने पर तेल से मालिश किजिए तनवी तिला पेन ओईल से और बाद में गरम पानी में अपने पाउ डुबो के एक दस मिनिट के लिए बैट जाए हो उसमें चाहिए तो आप गरम पानी में नमक भी डाल सकते है तो इससे आपके पूरी की पूरी ठकावट निकल जाएगी और पूरे शरीर की पेशियों को नई एनरजी उससे मिल जाएगी तो इसलिए तनवी तिला पेन ओईल से रोज अपने शरीर को मसाज कीजिए स्लिम ट्रिम रहने के लिए कृशो लोगों को अच्छी सेहत के लिए और नॉर्मल लगों को भी अच्छे सेहत के लिए सुड़ाउन रहने के लिए इसका जरूर फाइदा होगा ये जो तेल हम लगाते हैं खुद लगाना जरूरी है बच्चों से लेकर बढ़ों तक सभी ये तेल अपना सकते हैं लगा सकते हैं ये जो तेल है ये तनवी तिला एडीबल ओईल रात को सोने के समय कान में थोड़ा सा तेल अपनी उंगली पे लेके अगर कान में आप लगाएंगे रोज रात को तो उससे हमारी सुनने की जो शक्ती है शमता है वो बरकरार रखने के लिए उसका फाइदा होता है और करणरोग न हो उसके लिए भी हमें इसका फाइदा होता है